Today I am sharing one of the best and trending recipe with a twist. Means मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ banana bread की रेसिपी और वो भी ट्विस्ट के साथ। इसके अंदर ट्विस्ट क्या है वो तो वीडियो में आगे चल के आपको पता चलेगा, मगर इतनी हेल्दी, इतनी मॉइस्ट और इतनी इजी रेसिपी आपने अभी तक इंटरनेट पे नहीं देखी होगी। इसके लिए आप इसे ओवन में भी बना सकते हैं, पतीले के अंदर भी बना सकते हैं और माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। बहुत ईजी सी रेसिपी है। Whole wheat flour के साथ इसको बनाएंगे और बिना चीनी के बनाएंगे। इतनी हेल्दी रेसिपी है। बनाना वैसे भी बहुत ज़्यादा सस्ते हैं, तो जल्दी से बनाना लेकर आए और कोई भी राइप बनाना है जो घर पे नहीं कोई खा रहा तो उससे इसे फ़ौरन से बना लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर हम लोगों ने लिए हैं एट बनानास। ये एट मीडियम साइज़ के बनानास हैं। अगर आपके पास लार्ज बनाना है तो आप सिक्स भी शामिल कर सकते हैं। बनाना हमें ओवर राइप चाहिए, मतलब प्रॉपर जो गले हुए बनाना होते हैं वो चाहिए, उससे स्वीट फ्लेवर भी आएगा और banana bread काफ़ी अच्छी बनेगी। इसी के अंदर हम मिक्स कर देंगे रूम टेम्परेचर पे दो अंडे। इसके लिए किसी बीटर की आपको ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने विस्क इस्तेमाल करना है या फिर कोई भी मैशर। इसके अंदर हम लोग शामिल करें वन टीस्पून ऑफ Cinnamon. अगर आपको नहीं पसंद था आप इसको स्किप कर सकते हैं। टू pinch ऑफ सॉल्ट हम इसके अंदर शामिल करेंगे और इसके अलावा हम इसमें शामिल करेंगे Yougrt. Yougrt यहाँ पर हम हाफ़ कप ये शामिल कर रहे हैं और शामिल करने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे ऑयल डालने के बाद। ऑयल यहाँ पर हम लोगों ने एक कप में से एक हिस्सा बचा कर मतलब तीन हिस्से शामिल किए हैं। मतलब यहाँ पर हमने थ्री फोर्थ कप ऑयल का शामिल किया है और two teaspoon of vanilla extract का शामिल किया है। ये सारी चीज़ें शामिल करने के बाद एक कंबाइन कर लेना है। कंबाइन करने के बाद हमने इसमें whole wheat flour शामिल किया है, मतलब गंदम का आटा। बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बच्चों के ब्रेकफास्ट के लिए, लंच के लिए बहुत अच्छी और इजी रेसिपी है और चाय के साथ तो कमाल ही हो जाएगा। इसको मिक्स करेंगे, विस्कर की मदद से ही करेंगे और हमें ऐसी ही कंसिस्टेंसी इसकी चाहिए। लास्ट में हम इसमें शामिल करेंगे Baking soda. इसमें बेकिंग पाउडर नहीं जाएगा, Baking soda जाएगा और Baking soda यहाँ पर हमने टू tsp शामिल करना है। इसको मिक्स करेंगे और पोर कर लेंगे किसी भी कंटेनर के कंटेनर में पोर करने के बाद अपनी मर्ज़ी की कोई भी टॉपिंग कर सकते हैं, Chocolate चिप की भी कर सकते हैं, walnuts की भी कर सकते हैं, जो भी आपकी डिज़ायर हो। और अगर आप कुछ भी नहीं करना चाह रहे तो एज़ it is इसे बेक कर लें और आपकी बहुत ही अच्छी मॉइस्ट और banana bread तैयार हो जाएगी। यहाँ पे मैं इसे टॉप कर रही हूँ डार्क Chocolate चिप के साथ और इसके साथ साथ हम इसे टॉप करेंगे walnuts के साथ। Walnuts के साथ ये बहुत अच्छी और हेल्दी लगती है। यहाँ पर आप किसी भी किस्म का ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं, ऑलिव ऑयल, देसी घी या मक्खन भी, मगर मैंने इसमें वेजिटेबल ऑयल शामिल किया है। सिंपल घर में पड़ी हुई चीज़ों से बन के तैयार हो जाएगी और इतनी हेल्दी रेसिपी है। और कुछ बैटर को हम पोर कर लेंगे कप केक के लाइनर्स के अंदर।
और पोर करने के बाद हम इसे भी टॉप कर लेंगे। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियोस की अपडेट्स आपको टाइमली मिलती रहें। बहुत हेल्दी इजी पीजी सी रेसिपी है जिसको बेकिंग की अलिफ बे भी नहीं आती, वो भी ये रेसिपी बहुत ईजीली घर पे बना सकता है। और इतनी हेल्दी रेसिपी है कि अगर आप बनानास के साथ बनाना चाह रहे हैं, घर में पड़े हुए आटे अंडे के साथ मिक्स करके आप इसे ईजीली बना सकते हैं। इसके लिए ना तो आपको बीटर की ज़रूरत है, ना ओवन की ज़रूरत है और ना ही चीनी की ज़रूरत है। और अगर किसी को चीनी थोड़ी सी ज़्यादा पसंद है तो उस वो इसके अंदर हाफ़ कप ब्राउन शुगर भी शामिल कर सकता है या फिर पिसी हुई चीनी भी शामिल कर सकता है। अगर चीनी के बगैर भी इसका प्रॉपर टेस्ट आएगा, अगर आप थोड़ा सा चीनी को पसंद करते हैं तो हाफ़ कप ब्राउन शुगर भी ऐड कर सकते हैं, वो ऑप्शनल है। और अगर आप इसे डाइट फ्रेंडली बनाना चाह रहे हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको इसमें से कोई भी चीज़ इसमें ऐड करनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त, कितनी मॉइस्ट हमारी banana bread बन के तैयार हो चुकी है। यहाँ पर इसके स्लाइसेस कर रही हूँ और ये इस टाइम पर बिल्कुल गर्म और इतनी गुई और सॉफ्ट सी है। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसके अलावा आप कोई रेसिपी सीखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा और जो ये रेसिपी ट्राई करे इसका फ़ीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपका फ़ीडबैक पढ़ के बहुत खुशी होती है। Thank you so much. अपना और अपनों का ख्याल रखिए और हेल्दी हेल्दी रेसिपीज़ अपने घर में बनाएं ताकि आपके घर वाले इसे गिल्ट फ्री इंजॉय कर सकें। अल्लाह हाफिज़।